कि एलो एवरीवन वेल्कम बैक टो दिस यूटूब चैनल तो आज के सेशन में हम लोग कवर करेंगे कि कौन सा ठीक है तो अगर हम सबसे सुष्क सबसे सुष्क याने की सुखा हुआ है अगला कोशिन अगर हम करें देखें नेक्स टेक्रन कोशन हैं पे क्या दिया गया है कि वीज़ो का सबसे उंचा जल परपाथ जल परपात यह नहीं कि वाटर फोर के बारे में पुछा जा जारा है जो सबसे उंचा है वीज़ों चाही पर इसमी हो जाएगा एट एंजील जल पर का जायगा एंजल ल्परपाज जो है वहाँ जड़ल बात हो जाया ठीड़ का सबसे उंचा जल परपात हो जाएगा ठीके देखते हैंप ख़ी जॉका सबसे बरा जल पर पात अब सबसे बराज को बात कि बत कर gi t लार्जेस्ट वाटरफ़ अफ यह सबसे बरा बरत्वॉक यहाँ पर पूछा रहा है कि बीसो का सबसे चौरा जल परपात कौन सा भूगा जबात करें तो सबसे सब्सक्राइब यह सबसे bet जलब पर पात कॉन सा ओर जाएगा तरुजन पर की जब भी बात किया जने सब्सक्राइब करते हैं चलतले कि समझझ के इसाइब बढ़ते हैं अगला दिया गया कि सबसे सबसे बड़ी खाड़े पानी की जिल टीके जो घारङफनी होती है ठीक है सबसे बड़ी जिल की बात हो रही है कि शलिसंट को सबसे बड़ी खाड़े पानी की क्या है क् Professor je lakas excel ہے जो सबसे बड़ी खारे पानी की जंशेज आगे हैं अगले कोशचिन के तरफ पने का समने के सबसे बड़ी चुने करें रिभूट के एगर हम जील की के बात करें तो होला जाएगा लेक सुपिरियर जोलेक सुपिडियर है वो सबसे टेक्ड और ug2 है फेसवाटर लेक लेक सूप्रियर हो जाएगा, जब से गहरी जील पिंद्थ कि अगर सबसे गहरी जील की बात कर चाहं कि जिसका जहारा непो Sब से जब गहर है तो भीक ज मेर सकते हैं जब से गहरी जील के जब भी नहीं कर दें हो, खोंसा, सबसे अधिक उचाई पर इस्थित है कौन सा है जो है उस्थित में सबसे अधिक कुछ हाई पर स्थित ज issue क्रितरी मतलब क्या होता हैा कि इस से मान ध्वारा भनाए यानि कि próprio भनाया गया है उस Holz GitHub के बारे में कुछा जारा है कि ये सबसे बड़ी कौन जीन देवह होता है ज़ो नेस्ष Floral आपदाओं के यानि की परकृतिक आपदाओं के वज़ा से जील का निर्मान हो गया और कुछ ऐसे थे जिसे खुद से बनाया गया तो उसी का नाम पुछा जारा है कि सबसे बड़ा कृतरीम जील कौन सा है पूरे बिश्व में तो उसका नाम हो जाएगा वोलगा जील ठीक है जो वौलका जील है वो क्या है एक त्रक करतरीम जील है जो क्या है बीश्व की सबसे बड़ी जीलों में से एक है आगे बढ़ते हैं अगला दिया गयाgesch विश्व का सबसे बदा ठीक है ढारा सबसे बात करें तो भारत के किस राजय में इसी थै तो पॉसिम बंगाल में इसी थै ठीक है वेस्ट बंगाल में इस इस थै और अगर हम बात करें कि इस ब्विबाद चलता रहाता है कौन्टरवर्शी तो किस किस देस के बिच में विवाद चलता है तो इंडिया और बंगलादेश के बीच में हमेशा इस डेल्टा को लेकर चलता है विवाद चलता रहाता थेकिशे अगला सवाल है कि विश्वा का सबसे बढ़ा महाकावतं है क resiliency महाभारत के रचहिटा ने तो इनके रचहिता रचहिता है बेदभ्यास कौन है बेदभ्यास ज्नों महाभारत लिखाता तीक है और हम बात करें रमायना की ठीक है तो रमयन की दोरा लिखा गया है जबकि अगर हम भारत की बात किस ने लिखा है तो बेध ब्यास ने लिखा पढ़ करें कि क्ली ऑनकर सबसे बार अजयागा उत्तर हो जायगा अमेरिकन आफ ने चुरल एक है जो अमेरिकन पेजियम अफ नेचिरल ही स्थी है वह सबसे बार आजयी आग् двух कर दाद चीदी अगर किसको को हैं सबसे बराइब जो क्यों का हम बात करें dal्वारा कि अगर नेशनल पार्क सबसे बराईब करें कि समसे बराई एघर काा सबसे बराईब से भराई इनेशनल पर्क गया सबसे बराईब का नहीं एन और जर रहा है अगले सवाल में कि बिश्व की सबसे बरा पक्षी यह सबसे बड़ा पक्षी यह सबसे बरा पक्षी होता है और इसको सुत्रमर्ग भी बोलता है चाहिक इसको शुत्रमर्ग के नाम से जानते हैं कि फ़िशो का सबसे च्छोय आफ पढ़े होंगे हमिंग बाट होटा ही ठीक है बरा पक्षी स्तूरमौ हो गया सबसेबरा плझ चिर्यर कर क्रूजर नेशनल पर्क हो गया और और सबसे बार म्यूजियम की बात करें तो American museum of natural history ठीक है वो क्या हो जाएगा 20 का सबसे बार म्यूजियम हो जाएगा सबसे बारा चीरी अगर क्रूजर नेसल पार्क सबसे बारा पक्षी जिसको सुतर मर्ग भी बला जाता है सबसे चोटा पकशी कौन सा हो जाएगा तो हमिंग बाड हो जाएगा लिए नेक्स्ट को सरफ बढ़ते हैं अगला कोशन दिया गया कि भी सो का सबसे बरा सु स्तंधारि के सब्सेंबर अस्तंधारी पूछा गया तो अस्तंधारी उसको जो हुआ जो आपने बच्चों को क्या करता हो दूद पीलाता हूँ उसको और सबसे बरहा का मख़ली में नहीं पूल मतलब क्या होता है जो सब्सक्राइब दूद मतलब अस्तंधारी होता है मैं म inadलब क्या होता है तो अस्तंधारी होता है अस्तंधारी किसको को बोलते हैं जो अपने बच्चों को दूद harder कि मैं इस में आगया औहstrि आगे बढ़ते हैं कोशन के तरफ अगला विश्व का सबसी विशाल मंदीर के बारे में पुछा जा कहां पर है तो अंकराट का मंधिर कहां पर स्तित 있지 hat तो सबसे बिशाल मंधिर में इस से एक है अगला है कि 200 महत्ना बूद्थ की सबसे उंची पर दिन पुछा जा रहा है पुरे shrap कहां पर है ठीक है सबसे उंची परतिमा सबसे उंचा इस्टेश इनका अगर पूछा जा तो इसका सही उतर हो जाएगा उलान बट्र जो कि मंगोलिया में इस्टित है कहां पर इस्टित है तो मंगोलिया में ठीक है उलान बट्र कहां पर है मंगोलिया में वहीं पर आपको महत सबसे उंची परतिमा देखने को मिल जागा ठीक है तो चलिए एक और चीज आप से पूछ लेते हैं कि अगर सबसे सबसे बरा मुर्ती की हम बात करें तो कौन सा है ठीक है इसका नाम आपको कमेंट सेशन में बताना है कि तो सबसे बरा घंटा घर को सबसे बड़ा घंटा घर कौन सा हो जाएगा तो ग्रेट वेल आफ मॉस्कों नेक्स्ट है कि विश्वा की सबसे बड़ी मूर्ती कि अगर हम बात करें तो देखिए यह पहले हुआ करता था यह चेंज हो गया तो यहां से घाछी लिए लिजए यह पहले हुआ करता था लिखिन अभ यह चेंज व कैने तो बिश्वा की सबसे मूरी बड़ी मूर्ती में से एक था सिकन अब बदल गया इसकी जगह पि को albeit आ क्या यह इंडिया में है और इंडिया के गुजरात में जो इतना हींट मिल आपको समझ ने आ इतना के से कोई भी और दे सकता है अगर थोरा सा आँ अगले कुष्चन अगला कोश्चन है कि सबसे बारा हिंदू मंदिर जो पढ़िसर पुछा मंदिर जो पड़ीशर होता है उसका बारे में पूछा जाएगा तो bysh podeuse सबसे बर्या हिंदू मंदिर पड़ीशर के अगरा बात करें जो उसका पूरा कैंपवस है तो वह झाएगा सबसे का सबसे बारा हिंदू मस्जिद की अगर हम बात करें पूरे जो विश्व में सबसे बड़ी मस्जिद की बात करें तो हमारा हो जाएगा जामा मस्जिद कौन सा जामा मस्जिद हो जाएगा जो की कहां पर है दिल्ली में इस्तित है ठीक है तो सबसे बड़ी मस्जिद भी कहां पर इस्तित है और सबस स्टान मुझू मुझू स्टान लोग कहीरा च George श करें सबसे चोटी सहर में है जिसका नाव वेसिलिका और सेंट पिटर टीक है वेडिकन सीटी तो यह सबसे छोटा देश है टीक है वेडिकन सीटी के बार में आपको यहां पर पता चल गया कि यह क्या है वीस्व की सबसे छोटा देश में से एक है अगला सवाल पुछा गया कि 20 की सबसे बड़ी railway line सबसे बड़ी railway line की बारे में पुछा जारा कि कौन सा है तो Trans-siberian जो है वो 20 की सबसे बड़ी railway line है ठीक है कौन सा Trans-Siberian तो आपको बताना है कि जो Trans-Siberian यह कहा पर है ठीक है अपको यह इतना चीज बताना है तो जो जो चीज हम पूछते चले कोसिश करिए गाव बताने का नहीं आ रहा है तो सो पहलें कि विश्व में सबसे लंबी सुरंग तो सबसे लंबा सुरंग कौन सा है बीशौ का तो सफेल उतर हो जाएगा सीकन र אל वे सुरंग जो कि कहां पिस्थित है जपान में जपान की र殺धानी की एकर करेंड जपान में के विद्धाइक अब करेंसी कहा है तो जपान की करेंसी क्या है तो एन हो जाएगा तो यह सारे चीज़ अ फर्ली ठर्स चापन नुक्रते चलीएगा उसे क्या होगा कि आपका जो भी चीजह किलियर होते चलेगा विश्व का सबसे लंबा अगर प्लेटफर्म की बात करें लंबा रेलवे प्लेटफर्म तो हो जागा खड़गपूर पशिम बंगाल ठीक है यह पहले हुआ करता था इसका जो अभी करेंट जो है आपको पता करिएगा कमेंट सेशन में जरूर बताएगा ठीक है यह करता था लेकिन अब यह हो गया ठीक है कि विश्व का सबसे 20 से 20 रेलवे तकी बात करें तो गांट विस्व का सबसे 20 सबसे 20 सब्सेंदर निवर्म बात करें तो हो जाएका भूज हो सिकागो को जो इंटरनेशनल एरपोर्ट है वो सबसे बिजेस्ट एरपोर्ट अफ़्त वर्ल्ट हो जाए ठीक एक कौन सा बिजेस्ट एरफट झाल झाल